नमस्कार, आज हम बनाएंगे सूजी के इंस्टेंट डोसे। ये डोसे बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। अगर आप इन्हें बनाकर किसी को खिला रहे हैं तो खाने वाले को पता ही नहीं लगेगा कि आपने डोसे दाल चावल के बैटर से बनाए हैं या सूजी के बैटर से बनाए हैं। तो शुरू करते हैं बनाना। sooji ka dosa बनाने के लिए बैटर बना लेते हैं। एक कप बारीक वाली सूजी ली है हमने। अगर सूजी बारीक वाली नहीं है तो आप उसे मिक्सर जार में डालकर बारीक कर लीजिए। और ये एक चौथाई कप गेहूं का आटा, इससे डोसा में अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। एक कप दही, घर का जमा हुआ दही है और बहुत ज़्यादा खट्टा दही मत लीजिए, हल्का खट्टा हो, ताज़ी दही हो। और ये तीन चौथाई छोटी चम्मच नमक या स्वादानुसार नमक ले लेंगे। इन्हें मिलाते हैं अच्छे तरीके से। बहुत गाढ़ा है ये, पानी डालते हैं और इसे घोलते हैं। हमें बिल्कुल उसी तरह का बैटर बनाना है जैसा कि डोसा के लिए बैटर होता है। ये अच्छा सा स्मूथ बैटर बन गया। अब हम इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे, सूजी फूल जाएगी, तब आगे का प्रोसेस करेंगे। इसे पंद्रह मिनट हो गए, सूजी फूल कर तैयार हो गई है। बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। तो ये बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल वही आ गई जो हम डोसे बनाते हैं दाल चावल वाले। और इसमें हमने एक कप पानी लिया था जिसमें से दो टेबलस्पून पानी बच गया है। इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा बहुत ज़्यादा नहीं डाला जाता, अगर आप इनो फ्रूट साल्ट डालें तो आप एक चम्मच डाल सकते हैं इसमें। अच्छे तरीके से मिला लेंगे इसे। ये हमारा बैटर तैयार हो गया। डोसे बनाने के लिए तवा गरम कर लेते हैं। तवा गरम हो गया, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसे चारों ओर फैला देंगे। बस हमें तवे को चिकना करना है, इसके ऊपर ऑयल रहना नहीं चाहिए। और तवा ज़्यादा गरम था, इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी डाल दें तो ये ठंडा हो जाता है। और देखिए पोंछ दिया। हम ज़्यादा गरम पे डोसा नहीं फैलाएंगे। और अब हम इसके ऊपर डोसा फैलाएंगे। बीच में थोड़ा सा बैटर डाल देंगे और इसे गोल गोल घुमाते जाएंगे। बिल्कुल उसी तरीके से फैलाना है जैसे कि हम दाल चावल का डोसा फैलाते हैं। फ्लेम तेज कर देंगे। अब स्पैचुला से इस तरीके से हम इसको प्लेन भी कर सकते हैं। चारों ओर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर डाल देते हैं और इसे नीचे की ओर से अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक सेकने देंगे। ये गोल्डन ब्राउन अच्छा कलर आने लगा, डोसा सीख चुका है। हम इसे उतार लेते हैं। देखिए कितने अच्छे तरीके से ये डोसा उतर रहा है, क्योंकि हम इसे बना रहे हैं नॉन स्टिक तवे पर। सारे डोसे हमें इसी तरीके से बनाने हैं। तो फिर से ज़रा सा पानी इसके ऊपर डाल देंगे, यानी हर डोसा बनाने से पहले हमको तवे को ठंडा करना है। थोड़ा पानी डालना है और पोंछ लेना है। और अब बिल्कुल उसी तरीके से डोसा फैलाना है। फ्लेम तेज कर देंगे। ये डोसे हमने बनाकर तैयार कर लिए। इतने बैटर में सात से आठ डोसे बनकर तैयार हो जाएंगे। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी डोसे बने हैं। इसे आप हरे धनिए की चटनी, मूंगफली या नारियल की चटनी या अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं। सभी को बहुत पसंद आएंगे और बनाना भी आसान है। लेकिन जब आप बैटर बना रहे हैं तो बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, अगर ये थिक होगी तो डोसा तवे पर अच्छी तरीके से फैलेगा नहीं। डोसे सेकते समय खास ध्यान रखना है, हर बार डोसा बनाने से पहले थोड़ा सा तवे पर पानी छिड़क लें और उसे पोंछ लें, तवे को थोड़ा सा ठंडा कर लें। अगर गरम तवे पर ही आप बैटर डालकर डोसा फैलाएंगे तो वो तुरंत कुक होना चालू हो जाएगा और ठीक तरीके से फैलेगा नहीं। तवे पर डोसा फैलाने के बाद उसे कुक होने दीजिए और अगर वो आपको कहीं से मोटा दिखता है तो स्पैतुला से दबाकर ठीक कर दीजिए। इसके चारों ओर थोड़ा थोड़ा तेल डाल दीजिए और थोड़ा सा तेल बीच में भी डाल दीजिए। अब इसे इतना कुक होने दीजिए कि ऊपर से लकीरें थोड़ी सी डार्क दिखने लगें। आपका डोसा तवे से फटाफट उतर जाएगा। आप बहुत ही अच्छा sooji ka dosa बनाकर तैयार करेंगे। तो आप ये डोसे बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि मुझे आपके लिए क्या बनाना है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।